नमस्ते साथियों, फिर से स्वागत है आपका। साथियों, हेल्दी रहने के लिए जब हमें विशेषज्ञ ज्यादा से ज्यादा तरल पदार्थ पीने की सलाह देते रहते हैं तो हम धड़ाधड़ तरल पदार्थ पीने लगते हैं, ये जाने बिना कि जिस ड्रिंक को हम पी रहे हैं वो हमारे लिए हेल्दी है भी या नहीं। साथियों, क्या आपको पता है कि सभी तरल पदार्थ यानी ड्रिंक्स हेल्दी नहीं होते, ये आपके हार्ट को नुकसान पहुंचाते हैं। हमारे लिए सिर्फ वही पेय पदार्थ पीने चाहिए जो हमारे हार्ट की health के लिए अच्छे होते हैं। अगर हमारा शरीर सही नहीं है फिर भी हम अनहेल्दी ड्रिंक्स ले रहे हैं तो इससे हमारा हार्ट खराब भी हो सकता है। ऐसे कई पेय पदार्थ हैं जिन्हें हार्ट health के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे ही कुछ पेय पदार्थों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। जिन लोगों को हार्ट से जुड़ी कोई भी समस्या है उन्हें ऐसे किसी भी तरह के पेय पदार्थ का सेवन करना ही नहीं चाहिए। ये हार्ट अटैक के खतरे को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ ड्रिंक्स के बारे में बताने की कोशिश कर रहे हैं जो आपके हार्ट को नुकसान पहुंचा सकते हैं। पहली लोकप्रिय ड्रिंक है कैफीन युक्त ड्रिंक्स। जिन ड्रिंक्स में ज्यादा कैफीन होता है उन्हें हार्ट के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। शरीर में कैफीन ज्यादा होना कई बार हार्ट से जुड़ी बीमारियां पैदा कर देता है, इसलिए चाय, कॉफी या अन्य Caffeinated drink का सेवन नहीं करना चाहिए या फिर बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए। दूसरी है carbonated drinks. गर्मियों के मौसम में लोग सोडा वाटर व अन्य कार्बोनेटेड ड्रिंक जैसे कि कोला इत्यादि बहुत ज्यादा मात्रा में पीने लगते हैं, जो हार्ट के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। कभी कभार तो इसका सेवन करना हानिकारक नहीं ही माना जाता है, लेकिन जो लोग बहुत ज्यादा मात्रा में या बार बार इसे पीते हैं उनका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। तीसरी ड्रिंक है शेक और आइसक्रीम। कुछ लोग अलग अलग किस्म के शेक व आइसक्रीम वाले ड्रिंक पीना पसंद करते हैं, लेकिन इनमें भी शुगर बहुत ज्यादा होता है तथा और भी कई अनहेल्दी चीजें होते हैं जो आपके हार्ट के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। खासतौर पर अगर आपका हार्ट सही नहीं है तो शेक व आइसक्रीम का सेवन बहुत ही कम मात्रा में किया जाना चाहिए। चौथी चीज है पैकेट बंद जूस। फलों का जूस पीना तो सेहत के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, लेकिन पैकिंग वाले फ्रूट जूस का सेवन करना भी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है और ये सब हार्ट के लिए कतई अच्छे नहीं माने जाते हैं, क्योंकि पैकिंग वाले फ्रूट जूस में प्रिजर्वेटिव समेत कई तरह के केमिकल हो सकते हैं जो हार्ट के लिए खतरनाक माने जाते हैं। पांचवी चीज है alcohol drinks. Alcohol वाले ड्रिंक्स जैसे शराब व बियर आदि का सेवन करना भी health के लिए हानिकारक होता है। अगर किसी व्यक्ति को उसका सेवन करने की आदत ही है तो उसे जल्द से जल्द इनका सेवन बंद कर देना चाहिए। आप इनकी आदत छुड़ाने के लिए डॉक्टर की मदद भी ले सकते हैं।
इनकी जगह आप सब्जियों का जूस, फ्रूट जूस, नारियल पानी, नींबू पानी, लस्सी, छाछ, गन्ने का जूस आदि बहुत सारे विकल्पों में से कोई भी चुन सकते हैं। तो साथियों, ये थी खतरनाक ड्रिंक्स की बात, जिन्हें हम आधुनिकता की अंधी दौड़ में गटागट पिए जा रहे हैं और अपनी ही जिंदगी को खतरे में डालकर। आज और अभी से बंद कर दीजिए इनको पीना। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनी health का ध्यान रखिए और व्यस्त रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तथा शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। डिस्क्लेमर: सलाह सहित वीडियो की यह सामग्री केवल आपके सामान्य ज्ञान के लिए ही इंटरनेट तथा अन्य स्रोतों से जुटाई गई है। यह किसी भी तरह से चिकित्सकीय सलाह नहीं है। सही और सटीक जानकारी के लिए आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। BRGKpedia इस जानकारी की सत्यता का कोई भी दावा नहीं करता है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।